नमस्ते दोस्तों मेरा नाम C.A. Rajinder Arora है और आपने अभी तक अगर मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कीजिए ताकि आपको फ्रेश वीडियो के बारे में अपने आप बता चाहिए दोस्तों आज हम इकठा हुए हैं एक और बहुत इंपॉर्टेंट इंट्रस्टिंग और रेलेवेंट टॉपिक को डिसकस करने के लिए अंडर जीएस्टी हम बात करेंगे आज जीएस्टी इंप्लिकेशन की सबसे पहले हमें जानना ज़रूरी है कि हमने ये प्रोविजिनिग क्यों की दूसरा सभाफ कि हमने ये प्रोविज्जिनिंग कैसे की पहला सवार provisioning क्योंकि? क्योंकि हमें accounting standard 29 को comply करना है और अपने financial statements में ensure करना है कि वो true and fair view express करें इसलिए हमने provisioning की कैसे की? तीन बातें पूरी हुई तो हमने किसी भी expense की provisioning की पहले किसी past event के basis पर एक present obligation arise हुई उस present obligation को discharge करने के लिए एक resources का outflow होना है तीसरा जो obligation का amount determine करने के लिए हमारे पास एक reliable estimate होना चाहिए अगर ये तीनों बातें पूरी होती हैं तो हमें provisioning करनी है और क्यों करनी है? In order to ensure that our financial statements reflect a true and fair view दोस्तों अब provisioning क्यों करनी है और कैसे करनी है हमें समझ में आ लिए अब हम बात करेंगे कि जो हमने provisioning of expenses की है उस पर GST की implication क्या है हमने total overall बात को दो भागों में divide कर लिया पहला कि GST की implication जो recipient है उसके हाथ में क्या है और GST की implication जो supplier of goods and services है उसके हाथ में क्या है अगर forward charge में tax pay करता है मतलब supplier उसको charge करता है और recipient पे करता है और दूसरा reverse charge में reverse charge में tax कौन पे करता है recipient ही पे करता है तो पहली situation में अगर हम बात करेंगी forward charge में recipient ने अपने यहाँ provisioning of expenses की है तो provisioning of expenses, goods and services दोनों की यहाँ पर ना उसको invoice रिसीव हुआ ना ही उसने कोई payment की ना कुछ और किया सिरफ provisioning of expenses किया है in order to comply accounting standard 29 तो कोई condition fulfill नहीं होती है, कोई GST की implication नहीं आती है तो क्योंकि उसके पास कोई tax invoice नहीं है तो इसको input tax credit भी नहीं मिलना है अब बात आती है अगले situation में recipient में अगर वो reverse charge में tax पे करता है reverse charge में goods or services, services जो हैं दोस्तों वो 13 services and notification 13 by 17 के साब से और 6 goods भी हैं दोस्तों जो reverse charge mechanism में compulsorily आते हैं और एक 9 bracket 4, section 9 bracket 4 of CGST Act में भी reverse charge लगता है जहांपर अगर आप URP से, अगर आप registered person है, recipient है और आप unregistered person से material करीद रहे हैं, goods खरीद रहे हैं, services procure कर रहे हैं तो आपको reverse charge में उसका tax pay करना है तो अब उसकी conditions क्या है, दो sections हैं दोस्तों section 12 और section 13 जो कि time of supply की बात करता है GST कब लगेगा recipient के हाथ में, अगर मैंने कोई provisioning of expense की है और उसकी वज़े से time of supply trigger हो जाती है तो tax तो recipient नहीं देना है, supplier तो यहाँ पर ही नहीं supplier के लिए तो कोई liability ही नहीं है reverse charge में तो उस case में पहला अगर मैं बात करूँ कि goods के case में यहाँ पर हमारे पास 3 conditions है date of receipt of goods, date of payment और दूसरा है 31st date, 31st day from the date of invoice अगर इन तीनों में से जो पहले होता है, उस date पर time of supply होती है जैसे time of supply हो जाती है, GST की liability accrue और arise हो जाती है अब इन तीनों में से ना तो उसके पास goods आए है, ना ही उसने payment की है, ना ही invoice है कोई तो उस case में GST की implication यहाँ पर recipient के hand में नहीं होगी, अगर होगी तो वो tax, अगर time of supply हो जाता है, तो वो tax pay करेगा अगली situation आती, services के case में, services के case में दो conditions है दोस्तों, पहली date of payment और दूसरी, 61st day of from the date of invoice अगर यह भी दोनों में से कोई भी चीज पहले आ जाती है, provisioning of expenses की बात कर रहा हूँ है, दोस्तों ध्यार न कियेगा, तो उसको recipient को reverse charge में tax pay करना है, और जो भी वो tax pay करेगा, recipient reverse charge में उसको उसका credit मिल जाना है, यह तो रहा recipient की situation, GST implication में, अब supplier पर क्या GST implication आती है, provisioning of expenses, जो की recipient ने अपने किताबों में book किये हैं, उसकी GST implication supplier की उपर, अनकि आप कहेंगे भी जब supplier ने बिल ही नहीं किया, कुछ किया ही नहीं उसने, तो उसकी GST की implication क्यों है, लेकिन फिर भी हमें समझने की जरूँ हता है, दोस्तों, ए Supply of Services के case में, supplier के हाथ में, time of supply कब होता है, तीन conditions है, इन तीनों में से जो earliest है, time of supply में जाता है, पहला, आपने date of invoice क्या है, दूसरा, date of receipt of payment, और performance of provision of service, दोनों में से जो earlier है, वो दूसरी situation है, पहला, क्या है, date of invoice, दूसरी क्या है, receipt of payment, और provision of service, इन दोनों में से जो earlier है, वो वो दूसरी situation है, दूसरा point of time है तीसरा A, B और C तीसरा जो है, वो यह कहता है कि अगर A और B apply नहीं हो पा रहे हैं तो तीसरा लगेगा, तीसरा कब क्या लगेगा? वो date, जिस date पर recipient ने supply of service को अपनी किताबों में receipt दिखा दिया है वो date time of supply बन जाए इस condition को देने का purpose क्या है, दोस्तों basically कि जिस समय provision of service की completion का हमें पता नहीं लग पा रहा तो हम, क्योंकि हो सकता है कि supplier और recipient के बीच में कोई dispute है कोई और बात है जिसकी वज़े से completion of service पता नहीं लग पा रही तो जिस दिन भी recipient ने अपनी किताबों में receipt of service book की उसी दिन को आप time of supply माल लेंगे कब जब A और B नहीं लगते हैं तो यह C है अब situation यह आई कि कई opinions यह आ रहे हैं दोस्तों कि receipt of service तो provisioning of expense के समय जब आपने receipt, जब आपने provision किया तो आपने कह दिया ना कि that you have received the services पर practically क्या आपने receive किये services यह जो C clause है to my understanding it is only for that situation where provision of service, completion of provision of service is not determinable और दूसरा provision of expense जो हम book कर रहे हैं वो मैंने आपको शुरू में बताया कि क्यों book कर रहे हैं in order to ensure that books of accounts are representing true and fair of you तो दोस्तों तीनों में से कोई भी चीज़ ट्रिगर नहीं होती है to our understanding तो supplier के हाथ में भी time of supply उस दिन नहीं हुआ जिस दिन recipient ने अपनी किताबों में receipt of service दिखा दिया यह तो बात रही है supplier के case में provisioning of expenses में एक और बड़ी interesting provisioning होती है दोस्तों provision for bad and doubtful debts अब आपको पता है मैं provision for bad and doubtful debts आपको पताने की जरुत नहीं है और resultantly हम किताबों में कई बार यह भी डालते हैं कि bad debts ही हो गए bad debts हो गए तो अब पूरा का पूरा आपने दिखा दिया कि यह पैसा तो आने ही नहीं है आपने उसको खर्चे में दिखा दिया अपने profit laws में expense out कर दिया इसके उपर GST की implication किया है दोस्तों देखे इस से पहले में आपको section 34 याद दिलाऊंगा जो credit note and debit note के बारे में बताता है वो यह कहता है कि चार circumstances में आप credit note issue कर सकते हो credit note issue करने का मतलब है अगर supplier ने credit note issue किया है then it means he is reducing his output liability provision for bad and doubtful debts इसका मतलब यहां पर भी आप अपना receipt जो है जो आपने supply की थी आप यह कह रहे हो कि यह जितने की मैंने supply की थी उतने का पैसा मुझे नहीं आ सकता इसके लिया provision अपनी किताबों में कत्रिस मार्च अठाना को बना रहे हो अब उसके उपर credit note तब issue कर सकते हो चार conditions है पहला या तो आपकी taxable value reduced हो या tax charge reduced हो या आपके goods returned हो या supply deficit हो इस चारो circumstances में आप credit note issue कर सकते हो supplier credit note issue कर सकता है और अपने output को reduce कर सकता है और ensure करना है कि recipient ने अपना input tax credit भी reduce किया हो तो section 34 में credit note issue किया रहा सकता है लेकिन दोस्तों इन चार conditions के अलावा credit note issue नहीं हो सकता मतलब अगर bad debts है अगर मेरे मैंने अब यहाँ पर तो provision क्या है कि जैसे ही मैंने invoice issue किया पैसे आए हो goods और services के या ना आए हो मेरी time of supply हो जाती है तो अब अगर provision for bad debts है या bad debts है उसमें भी मुझे कोई relief नहीं है in the form of reduction of my output liability ऐसा ही that में भी होता था ऐसा ही service tax में भी होता था दोस्तों और ऐसा ही GST में भी हो रहा है हाला कि हमारी समझ में इस की facility क्योंकि जो मेरी supply हुई उस supply की consideration तो मुझे मिली नहीं वो supply actually हुई नहीं तो उसका tax मुझे collect क्यों किया है यह दोस्तों पूरा provisioning of expenses की बात थी हमारे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका मेरा नाम सीय राजिंदर अरोडा है एक बार फिर request करूंगा मेरा YouTube channel subscribe कीजिए thank you very much friends